मोधी जी के रूप में स्री राम चंद्र ने जन्म लिया है मोधी राम और कृष्ण की भूंकाम है बेस का भगवान नहीं विस्व का भगवान स्री जी जैसा नेता ना था ना है ना आएगा बेस मोधी खुद को पिदाइशी राष्ट्रवदी हिंदू कहते हैं इसे सुपर करते लाघन इनसान कभी खुदा नहीं होता खाने पिने वाला कभी खुदा और ये तुम लोगों की प्राप्लम है का व्मारी नहीं तो भी हमारे पास हम गंढेजी की गुजा करते हैं को היको आसथर जो जोने में मनुष्य के शरीर पर हाती वाढट करके लो जानुछकर सेंदू धर्म का अप्मान करते हैं और पहले जम उनकी सरकार दिट वर तेयों ने Разने कहा था कि डेश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसल्मानों। कभी भी मुस्लमानों ने बजरंग बली का नाम लेके उनके बारे में कोई उल्टा सीदा नहीं बोला लेकिन ये लोग हैं कि इनके अंदर डारे और हसता अली रजी लगानों की शान में हमेशा गुस्ताफी करते रहते हैं ये डारे और कुछ नहीं जहां भी देखो ये मुस्लमानों को बदनाम करने के पीछे पड़े रहते हैं ये बी एक डारे और एक नफरत के सिवा और कुछ नहीं है ये किसी को कोई फाइदा नहीं देते हैं इसका जीवनी पाप करने के लिए होता है वो घूल टॉपी वाला होता है हिंदूत अवश्दार और बेख्यों गउन इस दर्याकल के काम के नहीं आज बेक案 होगाました हमारे इस बिटक्राश को राज़ेगा अपना काम होगा हो जा एक और अब नाकाम होगा अल्लापाक ने हरे को दिमाग दिया है अपना साइखने के लिए ये तुम लोग रहने हैं कि बहुत सारे लोग हिंदू दर्म छोड़के कोई क्रिश्चन बन गया और कोई मुस्लिम दर्म को अपना रहा है मुगलू ने हिंदूस्तान से मुसल्मानों को जबर्दस्ती मुसल्मान नी बनाया हिंदू को मुसल्मान नी बनाया है बलके हिंदू ने खुद हिंदू को मुसल्मान बनाया है उसकी वज़ाई ये है कि यही नफरत जो आपके मजब में है कि ब्रामन और आई असमाई वाले अताब दर्जे पे बागी सब निजले दर्जे पे इन्शालला मुस्लमाने को तुम लोग कभी खत्म नहीं कर पाओगे हिंदू अलग संस्कृति है, मुस्लिम अलग संस्कृति है दोनों एक साथ नहीं रह सकती, दो संस्कृतिया कभी एक साथ नहीं रह सकती है यह टक्राव होगा, जरूर होगा, और जग दो संस्कृतिया एक साथ नहीं रह सकती इसलिए उसका विभाजन असम्हावी है, अवस्य होना चाहिए जिस दिने राश्ट हिंदू राश्ट हो जाएगा, जिस दिने देश प्रमपुजयोगी याधित तिनाची जैसे युवासन्यासियों के हाथ में चला जाएगा, तो मुसल्मान दोयम दर्जे का नागरिक बनेगा, तो उससे वो उसके वोट देने का अधिकार छीन लिया जाएगा, तो मुसल्मान कियमत तक रहेगा, तो कितने लोग मारेगे, फलस्तीन में इसराइल ने 35,000 मुसल्मान को कतल किया, उसकी जगा, सोथ अफरीका में 40,000 लोगों ने इसलाम लाया, इसलाम कबूल किया, हमें कभी नहीं मिटा पाओगे, हम कियमत तक रहेंगे, लोट के खाते हो, यही तुमारी असली ओकार, तुम लोगो लोटते हो, बल्डूजर तुम लोगो ने लिएहुद्वे और ऐंशलाइए, ना मुसलमादू का, मुसलमानों केलाओं पर विचलाइए, लिए जितने गए बैन तुमारा रंग कुछ और होता है, तुम तो अप बॉसरा होगा जो हम हिंदों को सब्सक्राइब होका हमारा धाई सेख what जिनका नाम बजरंग मुनी है। उन्होंे एक समुदाय की बेटियों का बलतकार करने की बात कही है। '' बाकाईदा जीब के उपर, लौड स्रिकर लगाकर मसजिद के सामने गाड़ी रोककर यह बात कही है। कि इस साले कटूओं से कटे हुऊं से पूछो सल्मा सल्मा इंतचार कर रही है नेरे भजरंगियों का यगर वा एक हिंदु बाले का को ले जाएंगे तो कम से कम सो मुस्लिम बालिकाओं को तुम लोग और क्या बहुंक सकते हों गाली हम भी दे सकते हैं लेकिन हमारा इसलाम हमें यह नहीं सिखाता है हम लोग हक बयान करेंगे सच बयान करेंगे दूसरों की बेहन हमारी बेहन है हमारे इसलाम ने हमें यह सिखाया है हम तुमारी तरह गटिया और गटिया सोच नहीं गटिया काम नहीं करते हैं, हाँ कुछ लोग गलत हो सकते हैं, लेकिन इसलाम गलत नहीं है, इसलाम हक और सच है, तुम लोगों की बस इतनी ओकात है, जितना तुम बोल रहे हो ना, ये तो हिंदु धर्म के किसी भूक में नहीं है, दूसरों की बेन बेटियों का रेप करना, ये तुम लोगों ने अपनी मनमर्जी का धर्म बनाया हुआ है, शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को, सब हिंदु ऐसे नहीं है, बस पुछ पुछ गटिया लोगी। आराम बुलवा देगे, आपकी नूच पर बोल देते हैं, क्यों चाहिए है, पूरी दुनिया पे तुम क्या आरिया समाज बनाऊगे, पूरी दुनिया क्या हिंदू बनाऊगे, खुद के हिंदु तो तुम समाले नहीं जा रहे है, वो कोई रिशाइ बंद रहे है, कोई इनको भी छोड़ो, यह दूसरी रिलेजें़ के है, है तो अपने या ही रिल्जन के ह одने ही रिलेजें़ है, हिदू को नफरत से देखती है, वह कंशी है, पिर वो कनवर्ट होके या मुस्लिम बनते हैं या क्रिस्टिन बनते हैं इसलाम में सिर्फ मुखबत ही मुखबत है सब एक बराबर हैं बादशा हो या बिखारी हो सब एक साथ में निमास पढ़ींगे कांदे से कांदा मिला के पढ़ींगे बात्चा हब बायद में आएगा तो पीसे सिर्णियों पे नमास पड़ेगा चपफल की जगा पे नमास पड़ेगा और विखारी पहले आएगा तो आगे सबसे आगे नमास पड़ेगा तुम भूब हुमें ऐसा नहीं है तुम नहीं कुछ लोग मुस्लिम गलत हो सकते हैं, इस्लाम गलत नहीं है, इस्लाम पर उगली नहीं एस्लाम पर उठाना, देशें घटड़ारी करेंगे, वो नब साथई Wal मार पीड के तो मुस्लमानों से जबर्दस्टी गुला सकते हो क्योंकि यही तुम्हारी होकात है इन लोग मुगनों को गलत बोलते हो जब कि यह काम तुम खुद करते हो लेकिन इन्शालला हमें खत्म नहीं कर पाऊगे हम क्यामत तक जिन्दा रहेंगे मैं सब हिंदू की बात नहीं कर रहा हूं सिर्फ इन चंग घंडू की बात कर रहा हूं जो हिंदुस्तान को दुगाने की कुश्ट कर रहे हैं Hindustan के Muslims, Hindustan के Christians, Hindustan केिठभ, Hindustan के यहूरिज, Hindustan के अगर दिम्नियूमिति हिंक पां के खुद्धों में कआगा पां के बाय वाई हैं , इनकों मिलाने की जगा एक उलता है , इनकों तोड़ रहे हो इंदोस्तान के यहोडी हिंदू कांके हैं इंदोस्तानी के यह सब भाई बाई हैं इनको बिलाने की जगा उल्टा इनको तोड़ रहे हूं याद रखना अबर साथ लाठिया हो जूड़ी हो हो बहुत मज्बूत होती है वो तूट नी सकती है और अगर एक रिकट्टी से एक निकाल के तोड़ो तो वो टूर जाती है हमेशा है अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें अपने दोसे तक जरूर शेयर करें सबी हिंदू ऐसे लिए होते हैं यह कुछ गुंदे और कुछ मवाली है तो इन्शालला रमान हक सामने आई के रहेगा हमार दूसरे किस वीडियो में तब तक लिए अपने मेज़बन महमदी कबल शेक दीजिए जज़त असलाम वालीक।